नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। उत्तराखंड में क्या है कुछ खास, किसने किया किस पर सियासी वार, किसानों के लिए सरकार का क्या है मास्टर प्लान, तमाम खबरों पर आज हम अपना उत्तराखंड में बात करेंगे। राजधानी देहरादून में ई बसों से सवारी सामान्य सिटी बसों के मुकाबले अब कुछ महंगी पड़ने वाली है। पहली बार राज्य परिवहन प्राधिकरण ने राजधानी में ई बसों के लिए किराए की दरें तय कर दी हैं। इसके तहत कम से कम किराया दस रुपये रखा गया है, जबकि सिटी बसों का न्यूनतम किराया सात रुपये है। उत्तराखंड के उधम सिंह नगर जिले के काशीपुर, जसपुर और रुद्रपुर से सैकड़ों किसान दिल्ली के लिए निकल पड़े हैं। इस दौरान किसानों ने कहीं बैरिकेड तोड़ डाले तो कहीं पुलिस का घेरा तोड़कर आगे रवाना हो गए। राज्य सीमा रामपुर रोड पर बैरिकेड तोड़कर किसान दिल्ली को कूच करने में सफल भी हो गए हैं। उत्तराखंड में हल्द्वानी के चांदमारी में बदमाशों ने ढाबा मालिक की सीने में गोली मारकर हत्या कर दी। वारदात पत्नी के मायके के पास हुई। पिता और बहन पत्नी पर हत्या की साजिश का आरोप भी लगा रहे हैं। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। देहरादून में विदेश से गिफ्ट भेजने का लालच देकर ठगने वाले नाइजीरियन ठगों के तीन भारतीय एजेंटों को एसटीएफ ने गिरफ्तार किया है। ये एजेंट नाइजीरियन ठगों को सिम, ई वॉलेट, बैंक खाता उपलब्ध कराते थे। इस काम के लिए इन्हें अच्छा खासा कमीशन भी मिलता था। इस प्रकरण में एक नाइजीरिया मूल के आरोपी समेत दो लोगों को गिरफ्तार भी किया जा चुका है। वन विभाग के विशेषज्ञों की टीम रेडियो कॉलर लगा रही है। इन तेंदुओं की कड़ी निगरानी भी की जा रही है। अधिकारियों के मुताबिक रुद्रप्रयाग, उत्तरकाशी समेत कई जिलों में तेंदुओं की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए रेडियो कॉलर लगाए जाने के बाद यह पता चला है कि कई तेंदुए एक दिन में औसतन 200 किलोमीटर तक की दूरी तय कर रहे हैं। और वहीं ऋषिकेश में त्रिवेणी घाट पर गंगा नदी में स्नान कर रहे एक व्यक्ति गंगा की तेज धाराओं में बहने लगा। इस पर अधेड़ ने शोर मचाना शुरू कर दिया। घाट पर तैनात जल पुलिस जवानों ने व्यक्ति की चीख पुकार सुनी, जिसके बाद जवानों ने लाइफ जैकेट की मदद से गंगा में कूदकर अधेड़ की जान बचाई। ऋषिकेश में रोडवेज डिपो की बस डंपर से टकरा गई है। हादसे में बस चालक समेत करीब छह लोग घायल हो गए हैं। जानकारी के मुताबिक बस गोपेश्वर से ऋषिकेश आ रही थी। इस बस में कुल 26 सवारी बैठी हुई थी। अचानक रोडवेज की बस तारकोल में फिसल गई। टक्कर लगने के बाद बस अनियंत्रित होकर डंपर से भी टकरा गई। ऋषिकेश पुलिस ने सात ग्राम स्मैक के साथ एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। फिलहाल पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है, कोर्ट में पेश किया गया है। पुलिस को इस बात की लगातार शिकायत मिल रही थी, जिसके बाद पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर इस शख्स को गिरफ्तार किया। बाजपुर में दिन दहाड़े बंद मकान का ताला तोड़कर चोर लाखों की नकदी पर हाथ साफ कर गए हैं। खबर मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची है, जांच पड़ताल की जा रही है। फिलहाल पीड़ित ने कोतवाली में चोरी की तहरीर दे दी है। पुलिस चोरों की खोजबीन में जुटी हुई है। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। ज्यादा खबरों के लिए आप हमारे साथ लगातार बने रहें। नमस्कार।